थ्योरम होती है, कुछ भी गिवन नहीं है। So that of all the rectangles inscribed in a given fixed circle, the square has the maximum area. Rectangle inscribed in a fixed circle. Circle fix है, मैं करवा रहा हूं जरा एक बार, है ना, ये आ जाने दो। मंडे को मैं ऑफलाइन बुलाऊंगा शायद, टाइम आज डिसाइड कर लेंगे। 6.5 एक्सरसाइज का 19 क्वेश्चन है, maxima minima. All the rectangles inscribe in a given fix circle. एक circle फिक्स है, फिक्स का मतलब है कि उस circle का रेडियस फिक्स है, ठीक है, और उसके अंदर एक रेक्टेंगल इंस्क्राइब है। तो आपको प्रूव करना है कि रेक्टेंगल जो है इसका area मैक्सिमम होगा तब जब ये स्क्वायर होगा। मतलब circle फिक्स है और उसके अंदर ये रेक्टेंगल है, ए बी सी डी ले लेते हैं। इनिशियली हमें ये रेक्टेंगल गिवन है, लेकिन हमें ये दिखाना है कि इसका जो area है वो मैक्सिमम होगा अगर ये स्क्वायर होगा तो। तो यहाँ पे क्या करते हैं, let radius of fix circle, जो circle फिक्स है उसका रेडियस मान लेते हैं आर, और length of rectangle x, width हो गई वाई, ये हमने कंसीडर कर लिया एक्स एंड वाई। अब यहाँ पे आप देखोगे कि area क्या है, रेक्टेंगल का area कितना होता है, लेंथ इनटू ब्रेथ। तो area of rectangle length into breadth, इसको हमें मैक्सिमम करना है। मैक्सिमम करने के लिए हमारे पास जो एक्सप्रेशन है उसमें एक वेरिएबल होना चाहिए। हमें नजर आ रहे हैं एक्स और वाई दो वेरिएबल हैं, तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, ये सिचुएशन हर क्वेश्चन में आती है मैक्सिमम मिनिमम में, कि जो हमें मैक्सिमा या मिनिमम करना होता है उसमें दो वेरिएबल होते हैं, तो उसमें एक को में कन्वर्ट करने के लिए हम कुछ ना कुछ जो गिवन होता है उसका यूज करते हैं। तो इन ट्रायंगल ए डी बी में आप पाइथागोरस थ्योरम लगाओ, क्योंकि रेक्टेंगल है ये 90 होगा। X square plus y square equal to two R का होल स्क्वायर।
यहाँ से हम y की वैल्यू निकाल लेते हैं under root of four square minus x square, और ये वाली वैल्यू हम यहाँ पे रख देते हैं। अब आप देख रहे हो कि यहाँ पे एक वेरिएबल में फंक्शन बन गया। अब हमें इसको डेरिवेटिव करना है, जीरो के इक्वल रख के x की वैल्यू निकालनी होगी और ये दिखाना होगा मैक्सिमम है। यहाँ पे एक बात और बतानी है कि जब भी क्वेश्चन में स्क्वायर रूट आ जाए तो दोनों तरफ स्क्वायरिंग कर दो, उससे थोड़ा सा आसान हो जाता है क्वेश्चन, क्योंकि अंडर रूट वाली टर्म का डेरिवेटिव करने में प्रॉब्लम आती है। तो स्क्वायरिंग करेंगे तो ये हो गया a square x square four square minus x square, यानी four r square x square minus x raise to the power four. अब क्योंकि हमें मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है तो हम इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे विद रेस्पेक्ट टू एक्स। इसमें करेंगे तो टू आगे आ जाएगा, टू ए एक्स और ए डैश एक्स, और ये आ जाएगा यहाँ पे एक्स का स्क्वायर आएगा, eight r square x minus four x cube. यहाँ पे आप एक काम करो, इसको थोड़ा सा मैं और आसान बना देता हूँ। ए स्क्वायर को एफ एक्स मान लो, इसको एफ एक्स लिख लो, तो एफ डैश एक्स हो जाएगा, ये इससे आसान रहेगा। अब हम क्या करेंगे, four maxima and minima f dash x equal to zero, इसको जीरो के इक्वल रख के एक्स की वैल्यू हमें यहाँ पे निकालनी होगी। तो जीरो के इक्वल रख के एक्स निकालते हैं, तो eight r square x minus four x cube equal to zero. Four x इसमें से कॉमन ले लेते हैं तो two r square minus x square equal to zero. X की वैल्यू जीरो आ गई और एक्स की वैल्यू आ गई अंडर रूट टू आर। इसको डायरेक्ट कर देते हैं। सेकंड डेरिवेटिव करेंगे तो ये आ गया eight r square minus twelve x square, और आप इसके अंदर ये वाली वैल्यू पुट करोगे अंडर रूट टू आर, तो eight r square minus twenty four r square, sixteen r square means negative आ गया, तो मैक्सिमा हो गया। अब हमारा मैक्सिमा आ गया, लेकिन हमने अभी स्क्वायर प्रूव नहीं किया। ये जो x की वैल्यू निकाली है हमने, इसको हम फर्स्ट इक्वेशन में डाल देते हैं। अब फर्स्ट इक्वेशन कौन सी लेनी है, इसको फर्स्ट इक्वेशन ले लेते हैं क्योंकि हमें y निकालना है इसलिए। तो इसके अंदर पुट करेंगे तो y equal to under root of four r square minus x square का मतलब टू आर स्क्वायर, तो y की वैल्यू भी अंडर रूट टू आर आ गई। इसका मतलब x और y इक्वल हो गया, therefore it is an square, it is a square. इसका मतलब यह हुआ कि उस रेक्टेंगल का एरिया मैक्सिमम है, हमने दिखा दिया मैक्सिमम है, और वो कब है, जब x की value under root two r के इक्वल है, और जब x under root two r के इक्वल है तो y भी अंडर रूट टू आर है, hence it is a square. तो यही हमें प्रूव करना था। तो उम्मीद है सभी को आ गया होगा समझ में अच्छे से।